हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में super easy and very tasty चटकारा मसाला बोटी बनाने की रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही लाजवाब बनती है। इसको बनाने के लिए हमें मटन की पीसेस चाहिए होंगे, तो इसको बहुत ही छोटे छोटे पीसेस में कटवा लेना है आपको और इस तरह से ये बोटी मसाला बनाना है। अब इसमें हमें कुछ मसाले लगाने हैं, तो सबसे पहले मैं वन टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन और अदरक की पेस्ट दो बड़े चम्मच। साथ में हमें एक पूरे लेमन का जूस भी इसमें ऐड करना है, जिससे ये बहुत ही चटपटा बनेगा। वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं। इसी के साथ मैंने भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर वन टेबल स्पून ऐड किया है। हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और कच्चे पपीते और हरे मिर्च का पेस्ट, कुछ छः सात हरी मिर्चें हैं और एक दो पीस बड़ा सा टुकड़ा था पपीते का, वो पेस्ट बनाकर मैंने डाला है। दो टेबल स्पून फुल भरकर मैं इसमें हंकड़ ऐड कर रही हूँ, अच्छी फेंटी हुई दही। गरम मसाले का पाउडर हमें इसमें हाफ टी स्पून ऐड करना है। ये मेरा होममेड गरम मसाला पाउडर है, जिसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। ये मैंने शेयर भी करी है आपके साथ में। इसी के साथ मैंने तली हुई प्याज डाली है, तो दो प्याज ली जिसको मैंने स्लाइस कर कर फ्राई कर लिया और उसको क्रश कर लिया है। हल्का सा एक बार चला देते हैं ना मिक्सर में, तो ये हल्की दरदरी सी हो जाती है, जिससे इसका टेक्सचर अच्छा हो जाता है और ये ग्रेवी में मिलती है, नज़र नहीं आती है, बहुत अच्छी मिक्स हो जाती है। साथ में उसी तली हुई प्याज का तेल भी मैंने डाला है, दो बड़े चम्मच, दो स्पून फुल भरकर डाला है मैंने। और अब ये जो सारे मसाले हैं हमें मटन पीसेस पे अच्छे से लगा देना है। मटन की छोटी छोटी बोटियाँ सी मैंने करवा कर डाली हैं फ्रेंड्स, और तकरीबन ये साढ़े सात सौ ग्राम मटन है। और यहाँ पे मैंने कुछ कुछ बोन के पीसेस भी ले लिए हैं, जिससे ये अच्छी लगे देखने में, प्लस खाने में भी टेस्टी लगे। तो बस इस तरह से मसाले लगाकर हमें आधे से एक घंटे रखना है इसको। टाइम है तो एक घंटे से ज़्यादा भी रख सकते हैं, नहीं है तो फिर बना सकते हैं। और अब प्रेशर कुकर ले लीजिए और उसमें उसी फ्राई की हुई तेल जो बची हुई है वो डालिए। मैंने वही तेल डाला है, तकरीबन दो स्पून और डाली है। एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन पीस हरी इलायची और शाही ज़ीरा एक छोटे चम्मच। ये खड़े मसाले इसमें क्रैकल होने दीजिए, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और खुशबू बहुत अच्छी आएगी और ये बोटी मसाला बहुत ही मज़े का बनकर तैयार होगा। जब ये मसाला क्रैकल हो गया तो इसमें सारा मैरिनेट कर कर रखा हुआ ये जो मटन पीसेज है मसालों के साथ में ये डाल देना है। जो मसाले बचे वो भी आप इसको अच्छे से वाइप आउट कर कर डाल दीजिए इसमें और अब इसको बिल्कुल अच्छे से भून लीजिए। इसमें एक्स्ट्रा ऊपर से आपको कुछ भी मसाले नहीं डालने हैं, जो मैरिनेशन का मसाला होता है उसी में ये कुक होती है और बहुत ही अच्छी मसाला बनकर तैयार हो जाता है। देखिए यहाँ पे लगातार आपको रुक रुक कर इसको चार पाँच मिनट तक अच्छे से भून लेना होगा। जैसे ही हमने इसको फ्लेम पे चढ़ाया है, दही है इसमें, प्लस मटन के खुद के जूसेस भी निकलेंगे, तो ये थोड़ा पानी छोड़ता है, तो उस हिसाब से हमें पानी बाद में डालना होगा। लेकिन अभी फ़िलहाल इसको हमें पाँच से सात मिनट तक लगातार फ्लेम हाई कर कर इसकी भुनाई कर लेनी है। जितना आप अच्छे से भूनेंगे उतने मज़ेदार ये बनकर तैयार होंगे। ऐसे भी मटन वगैरह को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से भून कर पकाया कीजिए, जिससे इसका फ्लेवर निकल कर आता है। जब ये भुन गई है तो इसमें मैंने एक से डेढ़ कप पानी डाला है। मैंने पानी कम डाला है क्योंकि मटन खुद के पानी भी बहुत सारा निकल कर आएगा। तो अभी लिड लगा दूंगी मैं और तीन चार सीटी लगा ले रही हूँ मैं लो मीडियम फ्लेम पे।
तो जब तक मटन गला नहीं, तब तक मैंने यहाँ पे प्रेशर ले लिया है और अब देखें, बहुत ही अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुका होता है। हाथों से मैं चेक करा देती हूँ आपको, देखें ईजिली टूटना चाहिए पीसेस। तो बस इसको मैं ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ एक कढ़ाई में, जिससे इसको भूनने में आसानी होगी। और ये देखें, जितना पानी है उसको खुश्क कर लेना है हमें, क्योंकि हमें बोटी मसाला बनाना है। हल्की हल्की ड्राई ग्रेवी रहेगी, जो रोटी पराठे के साथ में मज़े की लगी खाने में। आप तंदूरी रोटी के साथ में भी इसको सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स, या ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी सी लगती है। इसमें से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है जैसे जैसे ये भुन रहा है कि मैं आपको क्या बताऊँ। मसालों को मैरिनेट कर कर अगर आप जो बनाएंगे ना तो उससे एक अलग जायका, एक अलग फ्लेवर निकल कर आएगा और टेस्ट बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। तो लगातार से फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम पे हमें इसको भून लेना है, इसकी भुनाई कर लेनी है। भूनते के साथ साथ इसमें कुछ चीज़ें और भी ऐड करनी है जिससे इसको एक्स्ट्रा फ्लेवर और अच्छा मिले। सबसे पहले बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ मैं, इसी के साथ मैंने जिंजर जूलियन इसमें डाला है जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और इसी के साथ इसको वापस से मैं इसको भून लेती हूँ। थोड़ा बहुत हमें जो है ग्रेवी रखनी है, लेकिन बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखनी है इसमें। बोटी मसाला है तो मज़े की ग्रेवी रहेगी जो कि चपाती, रोटी, पराठे के साथ में हम लोग खा सकें। तो फ्लेम लगातार आपको हाई रखनी है और हाई फ्लेम पे लगातार इसको आपको भूनते रहना है। जैसे जैसे आप भूनते जाएंगे ना, इसका कलर बहुत ही अच्छा रेड होता जाएगा और बहुत अच्छा भुनने की पहचान ये आती जाएगी, इसके ऊपर बिल्कुल अच्छा कलर हो जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त चटपटे चटकारेदार हमारी ये बोटी मसाला बनकर तैयार होते हैं फ्रेंड्स। मेरे मेथड से ना एक बार इजी टेस्टी सी ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं लगातार से मैंने इसको भूना है और अब ये बिल्कुल ड्राई हो रही है। हल्की हल्की मैं ग्रेवी रखूँगी क्योंकि मैंने आपको बताया मैं इसको रोटी पराठे या तंदूरी रोटी के साथ में सर्व करूँगी, तो उसके साथ में बहुत ही अच्छा लगेगा, हल्की हल्की ग्रेवी रहेगी तो। और बस इस तरह से इसको सर्व कर लेना है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये इजी सिंपल टेस्टी सी रेसिपी अच्छी लगी होगी। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और इसको बनाने का प्रोसेस भी बहुत ईजी है। एक बार मसाले मैरिनेट करने के बाद में बस इसको डायरेक्ट प्रेशर कुक में गला लीजिए और बस हल्का सा भून लीजिए और ये इजी टू गो रेसिपी तैयार हो जाती है खाने को। तो बस इस तरह से आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे मेथड से ये चटखारा बोटी मसाला एक बार बनाकर देखिएगा, आपके आपके घर वालों को ये बहुत पसंद आएगा। बहुत ही जायकेदार, बहुत ही फ्लेवरफुल बनता है, खाने में बहुत मज़ेदार है और बनाने में बहुत आसान है। तो ज़रूर ट्राई करें। ऊपर से गार्निश करें हरे धनिए के साथ में, थोड़े से जिंजर जूलियन के साथ में। और अगर आपको एक्स्ट्रा चटखारा चाहिए तो इसके ऊपर लेमन जूस डाल दीजिएगा और भी चटपटा हो जाएगा ये। तो बहुत ही अच्छी लगेगी ये रोटी चपाती पराठे के साथ में। मैं तो इसको पराठे के साथ सर्व कर रही हूँ फ्रेंड्स, आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.